बड़ी लापरवाही सामने आई है मामला राजधानी राइपूर का है जहां प्रिंस नागपाल के द्वारा ओनलाइन के माध्यम से नामांतरण के लिए आवेदन दिया गया था आवेदन करने के बाद अब एक साल बीथने को है लेकिन अब तक नामांतरण का मामला सुलज नहीं पाया है इस बीच आवेदक ने जब राजध कारले जाकर पता किया तो पता चला कि उक्ते खसरा नंबर के लिए किसी और का नाम आदेशित कर दिया गया है यह एक बड़ी लापरवाही राजध सुबिभा के सामने आई है जहां एक ही खसरा नंबर पर तो लोगों के नाम आदेशित कर दिये गये है अब आवेदक उसे सुधरवाने के लिए तासुल कहरे लेकि चक्कर काट रहा है दस आट को जब हम वहाँ पर गए तो हमें यह बताया गया कि हमारी फाइल गुम गई है ताना कि मार्च 2022 में मेरा केस यह बुलते हो खारिश कर दिया गया कि आवेदक इसमें इंटरस्ट नहीं ले रहा है अदम पैरवी में खारिश कर दिया गया पारा आवेदन प्रस्टूत करने पर पता लगा कि जिस दोरान मेरी फाइल गुमना बताया गया था उसी दोरान अगस्त के महीने में किसी और ने उसी खसरे क्रमांक में अपना आवेदन प्रस्टूत के नामंतरन में और उनके नाम पे नामंतरन कर दिया गया है इस फैसले को तुरांद रहत करके उक्त खासरे को